कृपया ध्यान दें, इस वीडियो में जानकारी के साथ साथ आपको हंसाने का भी पूरा इंतज़ाम कर दिया गया है। और अगर फिर भी किसी को हँसी ना आए तो फिर जल्द से जल्द अपना बोरिया बिस्तर बाँध लें, क्योंकि आपका व्यवस्था मंगल ग्रह पर किया गया है।
कुत्ते गाड़ी के पीछे क्यों भागते हैं? एक तड़कता भड़कता और फड़कता हुआ सवाल।
देखो इस हरामी मानुस को, अब मेरे पीछे पड़ गया। मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? तुम लड़की के पीछे भागो तो कुछ नहीं, मैं गाड़ी के पीछे भागूं तो दुनिया को बताएगा।
हाँ बताऊँगा, तुम्हारा ये कांड भी दिखाऊँगा।
क्या हो रहा है ये? बीच रोड पे बैठी है निर्लज। चलो अभी इसको शुद्ध कर देता हूँ। ये क्या है? पानी? हाँ ये मिनरल वाटर है, पी ले।
अब तुम्हें ये क्लिप देखकर कुछ कुछ समझ में आने लगा होगा। हाँ बिल्कुल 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 वही जो तुम सोच रहे हो, बिल्कुल वैसा ही होता है। कुत्ते अपने एरिया के हर चीज पर टॉयलेट कर देते हैं और ऐसे में वो गाड़ियों को भी नहीं बख्शते हैं। और जब वो गाड़ी किसी दूसरे एरिया में जाती है तो वहां के जो कुत्ते होते हैं वो उस गाड़ी को सूंघ कर पहचान जाते हैं कि ये दूसरे एरिया का गाड़ी है और वो उस गाड़ी के पीछे भागते हैं, क्योंकि उन्हें बर्दाश्त नहीं होता है कि कोई अलग, कोई दूसरे एरिया का कुत्ता अपने मूती हुई गाड़ी को उनके एरिया में भेज दे। इससे उन्हें बेइज्जती महसूस होता है यार, किसी को भी बेइज्जती महसूस होगा। कुत्ते गाड़ी के पीछे क्यों भागते हैं के लिए एक फैक्ट और प्रचलित है, और यह फैक्ट कुछ इस तरह से है कि हम निर्लज इंसान कभी-कभी कुत्तों को या फिर उनके बच्चे को बड़ी ही बेरहमी से, बेरहमी से कुचल देते हैं। बेरहमी, बेरहमी, हाँ, बेरहमी से कुचल देते हैं और इसलिए उन्हें बुरा लगता है यार, और वो करण अर्जुन बन जाते हैं और फिर बाद में बदला लेने के मूड से वो मतलब हमारी गाड़ी के पीछे भागते हैं। जब वो किसी भी गाड़ी को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि ये फिर से मुझे कुचलने आया है और वो उस गाड़ी के पीछे भागते हैं। लेकिन उन्हें यह नहीं पता कि हमारे मानुष जाति में तरह-तरह के लोग पैदा लेते रहते हैं। कभी कोई हिरन मारता है तो कभी कोई, खैर यार मुंह क्यों खुलवा रहे हो। कुत्ते के बारे में तीसरा फैक्ट ये प्रचलित है कि जो कुत्ता होता है वो अपने गाड़ी जो होता है, गाड़ी जो होता है, कोई फोर व्हीलर गा, गाड़ी जो होता है या फिर कोई भी गाड़ी हो, उसके नीचे वो घुस कर सोता है, जैसा कि तुम देखे होगे। तो उन्हें लगता है कि यह घर मेरा है, और जब तुम उसके घर को वहां से उठाकर कहीं ले जाते हो तो कुत्ते को बर्दाश्त नहीं होता, लगता है कि यार मतलब तुम तो समझ ही रहे हो कि कैसा लगेगा जब तुम्हारा घर कोई ले जाएगा। तो उन्हें भी बिल्कुल वैसा ही फीलिंग होता है और वो उस गाड़ी के पीछे भागते हैं। तो अब शायद तुम्हें समझ में आ गया होगा कि कुत्ते गाड़ी के पीछे क्यों भागते हैं। तो यार अब मैं अपना ज्ञान यहीं समाप्त करता हूं, क्योंकि मेरा ज्ञान का भंडार खत्म हो चुका है और मैं कुछ दिन इंतजार करना चाहता हूं ताकि मेरा ज्ञान का भंडार फिर से भर सके, और जब वो भर जाएगा तो मैं एक नए वीडियो के साथ तुम्हारे सामने प्रस्तुत हो जाऊंगा। लेकिन तब तक के लिए तुम्हें इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, उस लाल बटन को इतना दबाओ कि उसका मुंह काला हो जाए।
भाई तुम अपने बारे में नहीं बताए, जो कुत्ते तुम्हारे पीछे पड़े थे। चुप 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 रह, चुप।